Hello dear teachers, I think आप सब बहुत अच्छे हैं। तो आज हम लोग इस वीडियो में देखेंगे जो Canara Bank CSS portal है, इसका सारा बातें A to Z details आपको इस वीडियो में मिलेगा। वीडियो थोड़ा लंबा होगा, बस देख लीजिएगा आप लोग। तो अभी क्या है, नया जो पेमेंट सिस्टम आया है और वो आया है Canara Bank के थ्रू, और इसके लिए अलग से एक पोर्टल है जिसका नाम है Canara Bank CSS portal. CSS का मतलब सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम। तो इसके लिए आपको सिंपल सा गूगल में जाना है, जाके आपको टाइप करना है Canara Bank CSS portal and उसके बाद जो पेज खुलेगा, इस पेज का सबसे ऊपर देखिए Canara Bank लिखा हुआ है, इसमें आप सिंपल सा क्लिक कर दीजिए। जैसे ही क्लिक करेंगे आपको <clears throat> आगे का स्लाइड मिलेगा। वहाँ पे बस एक बात का ध्यान रखिएगा, ये पोर्टल थोड़ा सा स्लो है, थोड़ा सा नहीं बहुत ज़्यादा ही स्लो है, तो इसको खोलने में थोड़ा लेट हो सकता है, तो वेट करिएगा। तो खोलने के बाद इसका जो होम पेज है ऐसा दिखेगा। ऊपर देखिए लिखा हुआ है Canara government business scheme management system, ठीक है, ऐसा लिखा आएगा। आ, तो अभी हम लोगों को इधर आ, अपना जो यूज़र नेम है एंड पासवर्ड है एंड इसका जो एक सिक्योरिटी कैप्चा है इसको फुलफिल करना है एंड उसके बाद लॉगिन कर पाएंगे, ठीक है। तो इसके लिए चलिए करते हैं हम लोग। सबसे पहले user name, user name I think आप सबको पता है, ठीक है। यहाँ पे दो लॉगिन पासवर्ड है, ध्यान रखिएगा, एक है मेकर का, एक है चेकर का। मेकर का मतलब जो हेड ऑफ द इंस्टीट्यूशन है यानी हेड टीचर है वो है मेकर, एंड जो प्रेसिडेंट है स्कूल का वो है चेकर, ठीक है। एंड स्पेशली स्कूल के लिए है ये जो वीडियो है। तो यहाँ पे देखिए मोटा-मोटा दो चार बात आप लोगों को ध्यान रखना है, क्योंकि बहुत कन्फ्यूजन है इसको लेके, बहुत लोग समझ नहीं पाता है कि ये पोर्टल क्या है, क्या करना पड़ेगा, ये वो बहुत सारा कन्फ्यूजन है क्योंकि नया है। तो कन्फ्यूजन दूर करने के लिए ही इस वीडियो को मैं आप सबके लिए बना रहा हूँ। तो कन्फ्यूजन दूर रखिएगा, ज़्यादा कन्फ्यूज्ड मत होइएगा, ठीक है। बस आप लोगों को पांच बातें याद रखना है, ठीक है। पांच बातें क्या क्या है मैं बताऊंगा। पहले चलिए हम लोग लॉगिन करते हैं इस पेज को। लॉगिन करने के लिए यूज़र आईडी और पहले हम लोग मेकर का जो अकाउंट है उसको लॉगिन करेंगे। मेकर के अकाउंट के लिए उसका ईमेल आईडी यूज़र नेम पे देना पड़ेगा एंड पासवर्ड देना पड़ेगा जो रखा गया था एंड कैप्चा। तो चलिए पहले इसको लॉगिन करते हैं एंड उसके बाद आपको जो पांच बातें हैं जो ध्यान रखना है, ये पांच बाता, बातें ही इस पोर्टल का सब कुछ ध्यान रखिएगा। तो वो मैं पांच बातें बताता हूँ, चलिए लॉगिन करते हैं।
तो ये हम लोगों ने लॉगिन किया, यूज़र आईडी और पासवर्ड दे के उसके बाद यहाँ पे एक वैलिडेशन के लिए ओटीपी देना पड़ेगा। एंड ओटीपी जाता है जो मेकर का अकाउंट मोबाइल नंबर पे जाएगा, ईमेल पे जाएगा, तो वो ओटीपी इधर डाल देना है। एंड डालने के बाद आगे का प्रोसेस करना है, ठीक है। तो चलिए प्रोसेस जानते हैं आगे का। और जो पांच बातें हैं, देखिए पहला बात क्या है, जो इस पोर्टल के लिए, पोर्टल का मतलब क्या है, ट्रांजैक्शन करने के लिए पोर्टल बना हुआ है। तो पहला मतलब ये है कि वहाँ पे देखिए पहले सबसे पहले आपको वेंडर, वेंडर जो है वो उसको क्रिएट करना है। एंड अगर वो वेंडर पहले क्रिएट हो चुका है, किसी ने अगर दूसरा आ, समझ लीजिए आप ए, किसी भी एक दुकान से कोई भी एक सामान खरीदते हैं, तो अगर किसी ने वो सामान पहले, अगर किसी ने भी कोई भी स्कूल अगर वो दुकान से पहले सामान खरीदा है तो उसका वेंडर रजिस्टर हो चुका है, बस वहाँ से एक कोड मिलेगा आपको उस वेंडर का। वो कोड अगर आप ले लेंगे तब भी वेंडर रजिस्ट्रेशन का कोई ज़रूरत नहीं है। और अगर आप नया दुकान से कोई सामान ले रहे हैं उसका अगर रजिस्ट्रेशन नहीं हुआ है तो आपको रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा, ठीक है। ये हम लोगों ने एक स्कूल खोला है, ठीक है। और रजिस्ट्रेशन के लिए सबसे पहले देखिए आपको वेंडर रजिस्ट्रेशन के लिए उसका अकाउंट नंबर चाहिए, उसका आईएफएससी कोड चाहिए, एंड अगर वो दुकान है तो उस दुकान का आपको जीएसटी रजिस्ट्रेशन, जीएसटी नंबर चाहिए, ठीक है। पहला आपको वेंडर रजिस्टर करना है मेकर के आईडी से। रजिस्टर करने के बाद आपको क्या करना है, चेकर का अकाउंट खोल के इसको अप्रूव करना है, ठीक है। तो एक एक करके हम लोग स्टेप देखते हैं। सबसे पहले वेंडर रजिस्ट्रेशन करते हैं, ठीक है। तो वेंडर रजिस्ट्रेशन करने के लिए आपको ये है पहला एक, ठीक है, एक अकाउंट है, ठीक है, एंड ये मेकर का अकाउंट है। तो इसको ओपन करके, ठीक है, सबसे पहले आपको जाना पड़ेगा पेमेंट ऑप्शन पे, ठीक है। पेमेंट ऑप्शन पे हम लोग गए और यहाँ पे देखिए beneficiary, vendor and payment file. तो हम लोगों को क्या करना है, पेमेंट पे, ठीक है, पेमेंट पे जाना है एंड उसके बाद आपको जाना है वेंडर पे, ठीक है। जब वेंडर पे जाएंगे देखिए इधर दो ऑप्शन है, एक है बाल्क वेंडर रजिस्ट्रेशन, एक है वेंडर रजिस्ट्रेशन। तो वेंडर रजिस्ट्रेशन पे सिंपल जाके क्लिक करिए। जैसे ही क्लिक करेंगे तो देखिए इधर ऐसा ऑप्शन आएगा और यहाँ पे देखिए सिलेक्ट स्कीम, ठीक है, कौन सा स्कीम के अंडर है उसको सिलेक्ट करना पड़ेगा। एंड नीचे ऊपर देखिए लिखा हुआ है वेंडर रजिस्ट्रेशन पेज। तो यहाँ पे जैसे आप क्लिक करेंगे तो देखिए एक ही स्कीम है, सर्व शिक्षा मिशन अभियान, यानी जो आसाम का सर्व शिक्षा है उसका ये अंडर में आता है। एंड उसके बाद ये क्लिक करके आपको फेच पे क्लिक कर देना है। जैसे इसको क्लिक करेंगे आगे का स्लाइड आएगा और चलिए देखते हैं आगे का पेज में क्या क्या ऑप्शन है और उस ऑप्शन को कैसे आप लोगों को फिलअप करना है। मैं वन बाय वन आप लोगों को दिखाऊंगा। बस वीडियो थोड़ा लंबा होगा, आप लोग देखिएगा, क्योंकि अगर स्किप करेंगे तो बहुत कुछ मिस होगा। तो वीडियो को देखिएगा, क्योंकि अगर आप ये आज नहीं करते, अगर आज कोई दूसरा करके देता है आपको, कोई बात नहीं, हेल्प करेगा लोग आपको, लेकिन आपको आपको ये सीखना है, क्योंकि आगे आपको लाइफ लॉन्ग काम करना है इसमें, ठीक है। तो सीखना ज़रूर है। तो देखिए ये पेज खुल गया है, अभी इधर लिखा हुआ है, देखिए जो स्कीम का नेम है असम सर्व शिक्षा अभियान मिशन, यानी ये असम का स्कूल है तो असम लिखा हुआ है, अखम, ठीक है। उसके बाद ये अकाउंट नंबर है, ये सर्व शिक्षा का, ठीक है। एंड अकाउंट नेम है समग्र शिक्षा असम, क्योंकि अभी चेंज हो चुका है। तो यहाँ पे देखिए एग्जिस्टिंग वेंडर, यहाँ पे वेंडर है, एग्जिस्टिंग वेंडर को आप सर्च कर सकते हैं इधर अकाउंट नंबर दे, दे के, जो ऑलरेडी रजिस्टर्ड है। एंड अगर यानी आप जो पहले रजिस्टर कर चुके हैं तो आप तो नया है तो आपको वेंडर रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा ऐड न्यू वेंडर पे जाके। तो इसको जाइए एंड सिंपल से क्लिक करिए एंड सबसे ऊपर देखिए अकाउंट नंबर है एंड उसके बाद आईएफएससी कोड है। तो आप जिसका भी नाम इधर ऐड करना चाहते हैं, जिस शॉप का नाम, तो उसका जो अकाउंट नंबर है एंड जो नेम है उसको पहले इधर डालिए। तो चलिए हम लोग इसको कंप्लीट करते हैं, कंप्लीट करने के बाद प्रोसीड करते हैं। तो ये हम लोगों ने इसका account number and IFSC code डाल दिया एंड उसके बाद चलिए प्रोसीड पे क्लिक करते हैं। एंड प्रोसीड पे क्लिक करके आगे का क्या ऑप्शन आता है, आगे का पेज में क्या है, चलिए वन बाई वन देखता हूँ एंड आगे का जो भी प्रोसेस है उसको भी कंप्लीट करने का कोशिश करता हूँ। तो थोड़ा सा वेट करिए क्योंकि वेबसाइट स्लो है, कोई ऑप्शन नहीं, थोड़ा सा वेट करिए। तो देखिए IFSC code and account number डालने के बाद ये पेज आया है, इस पेज को भी आपको फिलअप करना है। एंड देखिए मैंडेटरी जो है, जो जहाँ पे देखिए स्टार नेम स्टार मार्क है, उसको मैंडेटरी आपको फिलअप करना ही है, ठीक है। तो चलिए हम लोग वन बाई वन इसको फिलअप करता हूँ। सबसे पहले वेंडर नेम, यानी उस आ, जिसका भी ना आपने अकाउंट नंबर आईएफएससी कोड दिया है, इसका नाम क्या है, इसको इधर देना है। उसके बाद इसका देखिए वेंडर टाइप, ठीक है, यानी इसका टाइप क्या है, इसको अगर सिलेक्ट करेंगे तो select commercial, institutional, NGO, personal, ठीक है, small finance, small business finance, तो जो भी आप सिलेक्ट करना चाहते हैं करिएगा। ज़्यादातर I think personal ही होगा, ठीक है, तो आप आप लोगों का अनुसार ये करिएगा। उसके बाद इधर डीओ भी देना है, उसका अगर दे सकते तो दे दीजिएगा। चलिए मैं एक एक करके देता हूँ, पर्सनल पे डाल देता हूँ, उसका नाम इधर देना पड़ेगा तो मैं नाम लास्ट में देता हूँ। उसके बाद रिलेशन, इसका आप आदर्श पे क्लिक करिएगा रिलेशन पे, ठीक है। उसके बाद इसका जीएसटी नंबर अगर है तो दीजिएगा, अगर वो कोई समझ लीजिए लेबर पेमेंट करते तो उसका तो जीएसटी नंबर नहीं रहेगा, उसका पान नंबर आप दे सकते हैं। अगर वो टैक्स देना चाह देता है तो उसका वो दे सकते हैं, टिन नंबर दे सकते हैं। उसके बाद टर्न नंबर दे सकते हैं। उसके बाद इसको एड्रेस लाइन पे फिलअप करना ही है आपको, ठीक है, ये कंपलसरी है। तो चलिए मैं वो भी कर देता हूँ।
उसके बाद वो सिटी आपको इधर देना है, आ, सिटी भी इधर ज़रूरी है, ठीक है। उसके बाद इसका पिन कोड नहीं चाहिए, मैंडेटरी नहीं है। उसके बाद इसको आपको इधर स्टेट देना है, आपका कौन सा स्टेट है, तो मेरा तो प्यारा आसाम है, मैं आसाम को दे दिया। उसके बाद डिस्ट्रिक्ट को आपको सिलेक्ट करना है, डिस्ट्रिक्ट में हमारा प्यारा काछर है तो काछर को दे दिया। उसके बाद रूरल या अर्बन उसको भी आपको सिलेक्ट करना है, ठीक है। तो मैं इसको रूरल पे सिलेक्ट करता हूँ। उसके बाद मोबाइल नंबर देना है एंड उसका बाकी का जो भी ऑप्शन है उसको फिलअप करना है। एंड इसका जो अकाउंट नंबर है एंड जो I F S C I F S C code है वो नीचे ऑलरेडी आ चुका है। तो ये फिलअप करने के बाद आपको ऐड न्यू वेंडर पे सिंपल से जाके क्लिक करना है। तो चलिए हम लोग क्लिक करते हैं। तो ये मैंने डाल दिया सब कुछ। अभी ऐड वेंडर पे क्लिक करता हूँ। तो Add vendor पे क्लिक करने के बाद थोड़ा सा वेट करिए आगे का पेज देखने के लिए, क्योंकि वेबसाइट स्लो है। आ, ये आप लोगों को भी थोड़ा दिक्कत होगा वेबसाइट के कारण। तो देखिए इधर लिखा आ चुका है vendor is added and success लिखा आया है। तो इसको आप सिंपल से जाके कट कर दीजिए। एंड आपका ये जो वेंडर प्रोसेस है ये देखिए नीचे आ चुका है। मैंने दो वेंडर ऐड किया था, दोनों का डिटेल्स इधर आ चुका है, ठीक है। एंड इस वेंडर का जो P F M S code है, ठीक है, P F M S code ज़रूरी होता है, ये P P F M S code भी आ चुका है। तो ये P F M S code इसका भी आ जाएगा। बस इसको क्या करना है, अप्रूव करना है जाके, कहाँ से मेकर, ये तो मेकर का आईडी से हो गया, अभी चेकर का आईडी से जाके इसको अप्रूव करना है। तो चलिए हम लोग चेकर का आईडी ओपन करते हैं, इसको अप्रूव करने का कोशिश करते हैं। और ये पहला ऑप्शन का फिफ्टी परसेंट पार्ट का काम ख़त्म हो चुका है, ठीक है। वीडियो थोड़ा लंबा होगा लेकिन देखिएगा ज़रूर, क्योंकि ये आपको पूरा प्रॉब्लम बस एक ही वीडियो में सॉल्व करके देगा। ये अभी हम लोग आ चुके हैं चेकर के आईडी में। उसके बाद आने के बाद हम लोग को सिंपल सा जाना पड़ेगा एंड अप्रूव पे सबसे पहले जाना पड़ेगा। जैसे अप्रूव पे क्लिक करेंगे, देखिए चार ऑप्शन है, digital signature, scheme activity, payment, ठीक है। पेमेंट पे जाने के बाद आपको क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले आपका जो वेंडर है वेंडर को अप्रूव करना पड़ेगा। तो वेंडर पे क्लिक करते हैं क्योंकि हम लोगों ने वेंडर पहले ऐड किया है, ठीक है। अभी उस वेंडर को अप्रूव करना पड़ेगा एंड अप्रूव करके फिर से आपको जाना पड़ेगा मेकर के आईडी में एंड मेकर के आईडी में जाके आपको पेमेंट करना पड़ेगा। एंड ठीक है, यानी जो सेकंड ऑप्शन है वो है मेक पेमेंट। इधर अप्रूव करने के बाद पहला ऑप्शन खत्म, सेकंड ऑप्शन आ जाएगा मेक पेमेंट। जैसे वहाँ पे मेक पेमेंट करूँगा उसके बाद फिर से आपको आना पड़ेगा चेकर के आईडी में, आके आपको अप्रूव करना वो पेमेंट अप्रूव करना पड़ेगा वो पेमेंट को, ठीक है।
तो चलिए अभी हम लोग देखते हैं। इधर देखिए दो ऑप्शन आया है, एक है मैनुअल एंटर्ड रिकॉर्ड्स, एक है बल्क अपलोड, ठीक है। तो हम लोगों ने मैनुअली किया था क्योंकि मैंने खुद किया था ना। आ, तो आप लोगों को आप लोगों को भी वही ऑप्शन क्लिक करना पड़ेगा, यानी मैनुअली रिकॉर्ड अपलोडेड पे क्लिक करना पड़ेगा। क्लिक करने के बाद आपके सामने अभी जो पेज आएगा उस पेज में सारा डिटेल्स रहेगा जो आ, हम लोगों ने ऐड किया था, ठीक है, थोड़ा देर पहले उसका रिपोर्ट आएगा। और ये वेबसाइट स्लो है तो थोड़ा सा आपको दिक्कत का सामना करना ही पड़ेगा और आपको भी इस दिक्कत में वेट करना पड़ेगा, कोई ऑप्शन नहीं है, तो वेट करिए, मैं भी करता हूँ। तो ये देखिए आया है, मैंने जो नाम दिया था वो नाम है, the date of birth मुझे मैंने नहीं दिया, नहीं है, एड्रेस दिया था एड्रेस है, अकाउंट नंबर है, आईएफएससी कोड है, ठीक है, एंड मेकर यानी वो किसने किया था, मेकर यानी जिस आईडी के थ्रू ये हुआ था इसका नाम है, ये इनका नाम है मेकर, ठीक है। और अभी आपको यहाँ पे इसको सिंपल सा बॉक्स पे क्लिक करना है, क्लिक करके आपको अप्रूव पे क्लिक कर देना है चेकर का आईडी से, एंड आगे का पेज आएगा। तो देखिए ये सक्सेस हो चुका है, ठीक है, ये देखिए सक्सेस हो चुका है। तो अभी पहला ऑप्शन खत्म हो चुका है एंड चेकर का आईडी का काम खत्म हो चुका है। तो अभी आपको फिर से इसको लॉग आउट करके जाना पड़ेगा मेकर के आईडी में, इसका जो आप पेमेंट करना चाहते हैं वो पेमेंट को कंप्लीट करना पड़ेगा। तो चलिए वो भी करते हैं। तो हम लोग फिर से आ गए हैं मेकर के आईडी में है, मेकर के आईडी में, एंड अभी हम लोगों को आ, जो सेकंड ऑप्शन है मेक पेमेंट उसको कंप्लीट करना है। तो इसके लिए हम लोग को फिर से पेमेंट पे जाना पड़ेगा।
उसके बाद पेमेंट फाइल पे एंड उसके बाद इनिशिएट पेमेंट पे आपको क्लिक करना पड़ेगा। क्लिक करने के बाद आपके पास जो पेज आएगा उस पेज में आपको बहुत सारा डिटेल्स है जो आपको फिल करना पड़ेगा। सबसे पहले आप सब कुछ छोड़ दीजिए, आपको किसी को भी, भी टच नहीं करना है। आपको सीधा सा जो नरेशन है उसमें आना है। नरेशन पे आके आपको आ, जो भी बाई एग्जांपल समझ लिया, अगर आप स्पोर्ट्स का अगर पेमेंट करना चाहते हैं तो वहाँ पे लिखिए पेमेंट फॉर स्पोर्ट्स ग्रांट, अगर इंफ्रास्ट्रक्चर का तो पेमेंट्स फॉर इंफ्रास्ट्रक्चर ग्रांट, ठीक है। इसी तरीके से आप नरेशन को फिल करिए एंड उसके बाद सैंक्शन आईडी एक बनाइए। बाई एग्जांपल समझ लीजिए एस एस ए, ठीक है। उसके बाद आप अपना स्कूल का नाम लिख सकते हैं स्लैश दे के, उसके बाद स्लैश दे के एक नंबर जैसे ज़ीरो वन ज़ीरो टू या फिर कोई भी एक नंबर आप वहाँ पे आ, दे सकते हैं, ठीक है। ये हो जाएगा सैंक्शन नंबर, ठीक है। उसके बाद सैंक्शन डेट, जिस दिन आप इसको आप बना रहे उसी डेट दीजिए, ठीक है। एंड उसके बाद रिमार्क्स पे आप लिखिए, जैसे समझ लीजिए एग्जांपल है कि आप स्पोर्ट्स का पेमेंट कर रहे हैं तो payment for sports grant to जिस शॉप से आप लेना चाहते हैं वो सामान, उस शॉप्स का नाम वहाँ पे डाल सकते हैं, ठीक है। तो इसी तरीके से आप ये तीन चार ऑप्शन को ही बस टच करिए, बाकी ऑप्शन को आपको टच नहीं करना है, उन सबको आप छोड़ दीजिए ऐसे ही, ठीक है।
तो बाकी ये सिर्फ तीन ऑप्शन को ही टच करना है, ठीक है, क्योंकि बहुत सारा कन्फ्यूजन लोगों के अंदर रहता है। और उसके बाद आपको देखिए सेव फाइल पे क्लिक करना है, ठीक है। तो चलिए हम लोग इसको पहले कंप्लीट करते हैं। एंड इससे पहले पहले आप लोग इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि आगे का इन्फॉर्मेशन भी आपको प्रॉपरली मिलता रहे। Personal coach R R channel आपको हमेशा इस प्रोजेक्ट में आपको हेल्प करता रहेगा। तो चलिए सेव फाइल पे क्लिक करते हैं। एंड सेव फाइल पे क्लिक करने के बाद देखिए आपका ये ऑर्डर आईडी है, ठीक है, ये बस ऑर्डर क्रिएट हुआ है। तो अभी हम लोगों को पेमेंट करना पड़ेगा। तो पेमेंट के लिए आपको प्रोसीड टू जो सिलेक्टिंग बेनिफिशियरी या फिर वेंडर है उसमें क्लिक करना पड़ेगा, ठीक है। तो क्लिक करने के बाद अभी देखिए ऑर्डर नंबर है, ठीक है, एंड वहाँ पे सिलेक्ट लिखा हुआ है। तो सिलेक्ट पे जैसे ही क्लिक करेंगे वो ऑर्डर नंबर वहाँ पे रहेगा, यानी जो ऑर्डर आईडी आपने जो जस्ट पहले क्लिक किए थे, क्रिएट किए थे, उस ऑर्डर आईडी को, ऑर्डर ऑर्डर आईडी को इधर आपको क्लिक करना है। एंड क्लिक करके आपको फेच पे क्लिक कर देना है, ठीक है। जैसे आप फेच पे क्लिक करेंगे आपके पास आ, और एक पेज आएगा। उस पेज पे आपको सिलेक्ट वेंडर यानी वेंडर कोड देना है, ठीक है। अगर आ, आप नए वेंडर को रजिस्टर किए हैं, ठीक है, तो वो वेंडर कोड आने में थोड़ा सा वक्त लगेगा और वो जब तक नहीं आता है आप पेमेंट को इनिशिएट नहीं कर सकते हैं। तो अगर आप अभी वेंडर रजिस्टर कर रहे हैं तो तब तक आपको रजिस्टर करके आप छोड़ दीजिए थोड़ा सा टाइम के लिए। वो जब वेंडर कोड आ जाएगा उसके बाद ही आप पेमेंट करिए, नहीं तो आप पेमेंट नहीं कर पाएंगे, ठीक है। आ, ये ज़रूरी है एक पेमेंट करने के लिए वेंडर कोड होने का, ठीक है। और एक बार अगर रजिस्ट्रेशन हो जाता है तो आप किसी से भी वो वेंडर कोड लेके आप वो पेमेंट कर सकते हैं। तो वेंडर कोड डालने के बाद आपको फिर से फेच पे क्लिक करना है, ठीक है। तो जैसे आप फेच पे क्लिक करेंगे तब आपके पास और बहुत सारा ऑप्शन ओपन होगा यहाँ पे, एंड वहाँ पे आपको क्या-क्या चीज़ें डालना है तो चलिए देखते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए आपको सबसे पहले ऐड कंपोनेंट दिया हुआ है, एंड उसके बाद component code, total amount, pay type यानी पेमेंट टाइप, उसके बाद ट्रांजैक्शन अमाउंट, क्रेडिट अमाउंट, बहुत सारा ऑप्शन है, ठीक है। तो आपको किसी को टच नहीं करना है। सबसे पहले आपको सिलेक्ट कंपोनेंट पे क्लिक करना है, ऐड कंपोनेंट पे नहीं क्लिक करना है, ठीक है, ध्यान रखिएगा। ऐड कंपोनेंट पे नहीं, सबसे पहले आपको सिलेक्ट कंपोनेंट पे क्लिक करना है। एंड सिलेक्ट कंपोनेंट पे क्लिक करके आपको स्पोर्ट्स ग्रांट का, ठीक है, कंपोनेंट कोड निकालना है, ठीक है, कौन सा इसका कंपोनेंट कोड है वो निकालना है। तो चलिए स्पोर्ट्स ग्रांट का कंपोनेंट कोड क्या है वो ढूंढते हैं।
तो कंपोनेंट कोड को निकालने के बाद आपको इसको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपके पास और एक पेज ओपन होगा और उस पेज में आपको प्रोसीड का जो ऑप्शन है उसमें क्लिक करना है, ठीक है। देखिए प्रोसीड एंड उसके साथ बैक लिखा हुआ है, तो प्रोसीड पे आपको क्लिक करना है। एंड इसके बाद देखिए इसमें कितना पैसा अवेलेबल है वो दिखा हुआ है। तो इधर आपको आपका पैसा डालना है, कितना करना चाहते हैं भाई, एग्जांपल टेन फाइव थाउजेंड, ठीक है। तो डालने के बाद आपको ऐड कंपोनेंट पे क्लिक करना है। जैसे ऐड कंपोनेंट पे आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने और एक पेज वहाँ पे ओपन होगा, ठीक है। तो आपको ऐड कंपोनेंट पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद देखिए ये पेज ओपन हो चुका है कंपोनेंट कोड के साथ, कंपनी नेम, ठीक है, वगैरह वगैरह सारा डिटेल्स वहाँ पे है। तो अभी क्या है आपको जो नेक्स्ट ऑप्शन है, ठीक है, नेक्स्ट ऑप्शन पे क्लिक करना है। तो चलिए मैं आप लोगों को दिखाता हूँ कि नेक्स्ट ऑप्शन क्या है। तो नेक्स्ट ऑप्शन को क्लिक करने से पहले पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ रिक्वेस्ट है चैनल को सब्सक्राइब करिए एंड वीडियो को लाइक करिए, ताकि आगे भी आप लोगों के लिए मैं इसी तरीके से वीडियो अपलोड करता जाऊँ एंड आप लोगों को आ, भी हेल्प मिलता रहे इसी तरीके से, ठीक है। तो उसके बाद आपको Add Vendor पे क्लिक करना है, ठीक है। Add Vendor पे जैसे ही आपका क्लिक होगा आपके पास देखिए लिखा हुआ है रिकॉर्ड सेव, यानी वो रिकॉर्ड सेव हो चुका है। तो इसको ओके करिए एंड ओके करके नीचे आइए एंड यहाँ पे देखिए आपका ट्रांजैक्शन अमाउंट दिया हुआ है, टोटल अमाउंट दिया हुआ है एंड इसमें सिलेक्ट का ऑप्शन पे क्लिक करिए एंड ब्रांच एंड उसके बाद जो डिजिटल सिग्नेचर है उसमें क्लिक करके इनिशिएट पेमेंट फाइल पे क्लिक करना है, ठीक है। इसको जैसे ही क्लिक करेंगे उसके बाद आपका ये मेकर का आईडी का काम ख़त्म हो गया है, पेमेंट सक्सेसफुली हो चुका है एंड वहाँ पे आपका ऑर्डर नंबर भी आ चुका है। पहले आया था ऑर्डर आईडी, ठीक है, ध्यान रखिएगा वो ऑर्डर आईडी अलग चीज़ है और ऑर्डर नंबर अलग चीज़ है, ठीक है। तो अभी आपका एक काम खत्म हो चुका है, आपका दूसरा काम क्या है, चेकर का आईडी को लॉगिन करना है, लॉगिन करके इस पेमेंट को अप्रूव करना है, दूसरा काम। तीसरा काम क्या है, फिर से आपको मेकर का आईडी पे आना पड़ेगा <coughs> एंड इसका जो पीडीएफ है, ठीक है, वो पीडीएफ को निकालना पड़ेगा, निकाल के इसको चेकर एंड मेकर का सिग्नेचर डालना पड़ेगा, डाल के आप बाई हैंड बैंक में दीजिए या फिर ईमेल के थ्रू, ठीक है, आप बैंक में ये मेल करिए। करने के बाद आने वाला एक दो दिन में आपका पेमेंट कट हो जाएगा, उस वेंडर को मिल जाएगा, ठीक है। तो चलिए चेकर के आईडी को लॉगिन करते हैं एंड लॉगिन करके आपको कैसे आगे का प्रोसेस कंप्लीट करना है चलिए वो दिखाता हूँ आप लोगों को, ठीक है।
तो ये हम लोगों ने ओपन कर लिया हूँ चेकर के आईडी, ठीक है। तो इसमें आके आपको सिंपल सा अप्रूव पे आना है, पेमेंट पे आना है एंड उसके बाद आपको अप्रूव पेमेंट पे आना है, ठीक है। तो जैसे ही अप्रूव पेमेंट पे आएंगे फिर से वहाँ पे सिलेक्ट का ऑप्शन है, वहाँ पे भी एक ऑप्शन रहेगा, अगर दो किए हैं तो दो रहेगा, आपको ऑर्डर नंबर देखना पड़ेगा, ठीक है। एंड उसके बाद फेच पे क्लिक करना है। फेच पे क्लिक करने के बाद आपको नीचे आना है एंड वहाँ पे पूरा आपका ऑर्डर डिटेल्स रहेगा एंड इसमें आपको अप्रूव पे क्लिक करना है, ठीक है। अप्रूव पे जैसे ही क्लिक करेंगे देखिए आपका पेमेंट अप्रूव हो चुका है। तो अभी आपका चेकर का जो काम है वो भी ख़त्म हो चुका है, ठीक है। सिंपल सा काम है, इतना झमेले का काम नहीं है। अभी आपको फिर से मेकर का आईडी में आना पड़ेगा। मेकर का आईडी में आने के बाद आपको यहाँ से वो पीडीएफ जो है वो डाउनलोड करना पड़ेगा। उसके लिए आपको पेमेंट पे क्लिक करना पड़ेगा एंड उसके बाद पेमेंट फाइल पे एंड उसके बाद देखिए प्रिंट दिया हुआ है तो प्रिंट पे क्लिक करिए एंड प्रिंट पे क्लिक करने के बाद आपका ये जो पीडीएफ है, ठीक है, वो पीडीएफ आपको मिल जाएगा। वो पीडीएफ डाउनलोड करिए एंड डाउनलोड करने के बाद आ, वो आप आ, अपना बैंक में दीजिए। Thank you.